पश्चिम बंगाल खेत मजदूर समिति, International Union of Food Workers और नीलगिरी जिला स्टेट वर्कर यूनियन द्वारा दायर याचिका में सुप्रीम कोर्ट ने 4 अप्रैल 2018 को एक आश्चर्यजनक आदेश दिया। इसमें आसाम, केरल, तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल की राज्य सरकारों को चाय बागान के मजदूरों को करीब 127 करोड़ का अंतरिम भुगतान देने के लिए आदेश दिया गया था और साथ ही 11 दिसंबर 2019 को हर बागान मालिकों को 2 करोड़ रुपया जमा करने का आदेश दिया था। इस आदेश के निर्देश अनुसार पश्चिम बंगाल के डुअर्स के कुल 29 बागानों के श्रमिकों को भी उसके बकाया राशि मिलने का आदेश दिया गया था। इसके बावजूद बागान के मालिकों ने पिछले पंद्रह सालों में यह पैसा मजदूरों को नहीं दिया था और न सरकार ने पैसे की वसूली के लिए कोई कार्यवाही किया। सर्वोच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश अभय मनोहर सप्रे की अध्यक्षता में एक सदस्य कमेटी के गठन का आदेश दिया गया। इस कमेटी का उद्देश्य श्रमिकों के देय दावों की जाँच करना और यह सुनिश्चित करना है कि 29 बागानों के प्रत्येक श्रमिक अपना बकाया राशि प्राप्त कर सके। इस कमेटी की सबसे पहली बैठक 3 फरवरी 2020 को कोलकाता में हुई थी, लेकिन कोविड और लॉकडाउन के कारण यह समिति फरवरी 2021 तक काम नहीं कर सकी। इसके बावजूद कमेटी की तीसरी बैठक सिलीगुड़ी में हुई। 15 सितंबर 2021 को हुई बैठक के में न्यायाधीश अभय मनोहर सप्रे ने कुछ निर्देश जारी किया, जिससे काफ़ी बागानों में मजदूरों को उसका पैसा वापस मिला। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट द्वारा एक जज साहब के अधीन में एक कमेटी तैयार की गई और इसके बारे में कुल लिखा जोखा जुटाई गई। इस कमेटी की लगातार बैठक होती रही। इसमें सरकार पक्ष, मालिक पक्ष और मजदूर पक्ष ने अपनी अपनी दलील रखी। आज तारीख 18 नवंबर 2021 को जस्टिस एम एम सप्रे के उपस्थिति में प्रत्येक बागान के कमेटी बनाने और मजदूरों का सही बकाया दिलाने हेतु उस कमेटी के लिए आदेश जारी किया गया। इस कमेटी ने पीएफ विभाग, लेबर विभाग, पिटिशनर और बागान मैनेजमेंट के एक एक सदस्य की कमेटी गठन किया गया। शेष चरण में कुल 29 बागानों के करीब 127 करोड़ की बकाया भुगतान मालिक पक्ष को दलील रखी गई। हालाँकि भविष्य में पता चलता है यह फैसला कहाँ तक पहुँचती है।
आज जो मीटिंग हुआ था, जो खेत मजदूर समिति का जो केस सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था उनतीस बागान को लिए के लिए, ये उनतीस बागान को जो आ, एक कमेटी बनाया है सुप्रीम कोर्ट, एक जांच देखिए एक सुप्रीम कोर्ट का कमेटी बना है, वो जांच के लिए आज मीटिंग बुलाया था। ये मीटिंग में जो उनतीस बागान में उनतीस जो कमेटी बनाया है, ये कमेटी का कैसा कैसा हियरिंग होगा, जो लोग आदमी लोग का जब बकाया का क्लेम किया है उसका कैसा हेयरिंग होगा, इसलिए आज एक ट्रेनिंग बुलाया था। तो दो पार्ट में मिस्टर जस्टिस सापरे था, उन लोगों ने आदमी को समझाया कैसा कैसा आप लोग हेयरिंग में कैसा कैसा डॉक्यूमेंट्स देखना है, कैसा कैसा आदमी का क्लेम देखना है, कैसा कैसा क्लेम भरना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट देख के उसको जांच करना है, ये बोल रहे मीटिंग था।
कितने बागान से लोग जुड़े थे?
उनतीस बागान का लोग जुड़े थे यहाँ पे। उनतीस इधर से आए थे आप लोग, शाम सिंह है, तारपरे बामनडागा टंडू है, और इयंगटोंग है, और इधर रामझोड़ा, कालचीनी, रायमाटांग, चिंचुला, लंकापाड़ा, धुमचीपाड़ा, हंटापाड़ा, बीरपाड़ा, गैरगंडा, मधु है, टोटल उनतीस बागान थे।
टोटल उनतीस बागान। टोटल उनतीस बागान। जो बागान में कमेटी बनेगा उसमें कौन कौन रहेंगे?
वो कमेटी में रहेगा, एक है पीएफ डिपार्टमेंट से एक आदमी रहेगा, लेबर डिपार्टमेंट से एक आदमी रहेगा, पिटिशनर पश्चिम बंग खेत मजदूर समिति तरफ से एक आदमी रहेगा, और बाहर का जो रजिस्टर टीयूडीएन है उनका एक आदमी रहेगा।
ठीक आप।